रहें दोस्तों मैं इम्रान सिर्फी आप देख रहे हैं मोटीविस्टनल, टेकनोजिशनल और आज हम बात किने जा रहे हैं उत्तरपर्देस और दिल्ली को आपस में जोड़ने वाला एक्सप्रेस्वी हा दोस्तों दिल्ली धारगून एक्सप्रेसवे को लेकर सुप्रीम कोट ने रोक लगा दी है दोस्तों मैं आपको बता दूँ इस प्रोजेक्ट पर इस वक्त क्यों रोक लगाई गई है उसके बारे में मैं आपको बतानी जा रहा हूँ एक एनचाई ने सुप्रीम कोट को पेड़ों को लेकर एक रिपोर्ट भेजी थी इस एक्स्पेस्वे के अंतरगत 11,000 से उपर पेड़ आ रहे है और एनचाई की तरफ से एक रिपोर्ट सोपी गई थी सुप्रीम कोट को और उस पे स्थनवाई हुई है तो इसको लेकर और प्लस एक एनचियो के मध्यम से एक सुप्रीम कोट के लिए पर एक ग्यापन दिया गया था जिसको हम ग्यापन बोल सकते हैं उसके अरुसार इस वक्त सुनवाई हुई है और इस प्रोजेक्ट पर रोक लगा दी गई है क्योंकि 11,000 पीड काटने है तो अब सुप्रीम कोट की दुवारा जो सुनवाई हुईगी 26 नुवंबर के बाद सुनवाई हुईगी उससे पहले पहले सरकार को इन पेड़ों को बचाने के लिए या यह जो 11,000 पेड़ है इनकी और विवस्ता करने के लिए सरकार को एक नया पिलान बनाना पड़ेगा उसके बाद इस प्रोजेक्ट पेसे रोक हटेगी और उसके बाद जो बैने में की जो पिरक्रिया है वो प्रारम कर दी जाएगी दूसरा जो किसान कंटिन्यू अपनी आवाज उठा रहे हैं सरकीलेटो को लेकर कुछ किसानों के बेनामे सुरू कर दिये गए हैं और कुछ किसान अपनी सरकीलेटो को लेकर अभी अड़े हुए हैं इसलिए इस प्रोजेक्ट में देरी हो रही है और फिर सुप्रीम कोट क आदेश के बाद इस expressway पर रोक लगा दी गई है और पेड़ों की जो विवस्ता है वो कराए जाएगी क्या सरकार और या क्या जो एनाचाई है वो क्या प्रिस्ताव रखेगी सुप्रीम कोड के सामने जिस से इस से रोक हटाए जाए और उसके बाद इसका निर्मान की पिर्क